वैशाली जिला बयूरो प्रभंजन कुमार मिश्रा की रिपोर्ट सराय थानाक शेत्र के अंजनी गाउं के राम निहुरा सिंग लालगंज के बीच बजार में स्थित S.P.I. शाखा से डेर लाख रुप्ये निकाल कर जैसे ही अपनी गाड़ी की तरफ बड़े तभी एक बाइक सवार दो बदमाश उनके हाथ से जोला जपट कर फरार हो गया इस दौरान वे और उनके साथ हाया उनकी गाड़ी का चालक सड़क पर गिर पड़े जिससे कपड़ा फट गया और चालक को हल्की चोड़ भी लगी है घटना के संबंध में पीरित ने लालगंच थाना को आवेदन देकर जांचवा काररवाई की मांग है घटना की जानकारी उन्होंने लालगंच पुलिस को दी वहीं सूचना पर SDPO राघव दयाल लालगंच थाने की पुलिस के साथ मिलकर अपराधियों की गिरफतारी के लिए छापेमारी में जुड़ गए हालांकि इस मामले में किसी की गिरफतारी नहीं हो सकी है खाताधारक रामनिहुरा सिंध ने बताया कि वेंट से डेर लाक रूपे निकाल कर जोले में रख लिया जोला में पहले से पैंशन बुक, आधार कार्ट, पैंड कार्ट समेट के कागज़ाद थे कुछ दूरी पर लगी अपनी गाड़ी की ओर बढ़ा तो अपराधी मेरे हाथ से जोला जपट लिये इस दौरान में गिर पढ़ा और अपराधी जोला लेकर पुरानी पोस्ट ओफिस की ओर भाग निकले थाना ध्यक्ष सुमीन कुमार ने बताया कि मामला सम्जान में आते ही अपराधियों की पहचान कर उसके गिरफतारी के लिए छापेमारी शुरू कर दिया गया है द्राइबर मोगल में आए ओकर दोगेंड। धक्का मुकी भी कर गज़ेगी? ना कॉंची से रही आए इस यह मोटर साइक तक अटमी खेमारी कर दोफेमारी जोलाग मारेंद। निकला कि ना कॉंची करते हैं जी आप किसी से रिटाल है किसी इस भी भाग में है हम रिजाइब हो गया है किस तरह का कुछ देखे हैं किसा प्याप होने हुए था क्या नहीं नहीं हम पर गिल गए तब फोसाख हम पैसे देखा मूँ ताप गा पैसा निगाले कि मतलब गारी में नहीं बैठेड गारी तरह किस तरह लगा हुआ है तरह कि द्दुनल दुखां के दर जगता जहां बनता है वही बिक्री होता है वह सादने दर आठेड ताप गारी परबठने जा रहे तो जा रहे तो गारी लाने के तो